Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है kindergarten to class 12 her class her subject की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, magnet brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे cbse बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो, आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है class 12 biology unit number 6 reproduction का human reproduction chapter number 2 का दूसरा part, that is the female reproductive system. हमने इससे पहले the male reproductive system कर चुके हैं। उसमें, अ, मेल reproductive system में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, टेस्टिस क्या होता है, टेस्टिस क्या होता है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है जो गैमीट का फॉर्मेशन करता है, ये पढ़ लिया अपन ने, ठीक है। Then हमने एसेसरी डक्ट्स पढ़ ली, ग्लैंड्स पढ़ लिया, ये सब हमने कवर कर लिया लास्ट क्लास में। तो आज हम पढ़ने वाले हैं female reproductive system के बारे में। तो चलते हैं, आर you guys ready? चलिए तो देखते हैं the female reproductive system का पहला पॉइंट क्या बोल रहा है। तो the female reproductive system consist of a pair of ovaries, ठीक है। तो ये किससे मिलके बना हुआ है? देखो सिस्टम है तो सिस्टम में एक से ज्यादा क्या होंगे, ऑर्गन प्रेजेंट होंगे, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए पेयर ऑफ ovary है। पेयर ऑफ ovary से आप क्या समझते हैं कि यहाँ पर नंबर में कितनी ovaries है, 2, क्लियर है, along with a pair of oviduct, ठीक है। और क्या होता है, दो ओविडक्ट होती है, पेयर ऑफ ओविडक्ट, जिसको हम fallopian tube भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, fallopian tube, क्लियर है। Then uterus, cervix and vagina, clear है, uterus, cervix, vagina and the external genitalia, ये सब मिलाकर क्या बनाते हैं, female reproductive system. क्या क्लियर है? लोकेटेड इन पेल्विक रीजन, तो ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, पेल्विक रीजन या लोअर एब्डोमेन में। कहाँ पर, लोअर एब्डोमेन में। तो ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, पेल्विक रीजन में। क्या क्लियर है? चलिए, these part of system along with pair of mammary gland, ठीक है। तो, अ, मैमरी ग्लैंड जो होती है वो भी female reproductive system का पार्ट है। क्यों? क्योंकि ये हेल्प कराता है कहीं ना कहीं आगे चल के आफ्टर पार्चुरेशन लैक्टेशन में, क्लियर है। तो इसलिए ये भी क्या है, integrated structure and functionally to support the process of ovulation, fertilization, pregnancy, birth and child care. तो आपका जो मैमरी ग्लैंड्स आती है वो किस में आती है, चाइल्ड केयर में, लैक्टेशन में, इसलिए ये भी किसका पार्ट है, पूरे प्रोसेस का पार्ट है। कौन, मैमरी ग्लैंड। क्या इतना क्लियर? पक्का पक्का? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर मैं आपसे पूछूं अगर मैं आपसे पूछूं कि बताइए female reproductive system के पार्ट क्या-क्या हो गए, female reproductive system consist किस किस से बना हुआ है? पहला है पेयर ऑफ ovaries, ठीक है, देन और क्या होगा? Pair of oviduct, pair of oviduct, जिसे हम और क्या बोलते हैं, और बोलते हैं fallopian, fallopian tube. क्या बोलते हैं? Fallopian tube. क्या क्लियर है? देन इसके बाद क्या आता है, जल्दी बताइए क्या आएगा? यूटेरस। क्या आएगा? यूटेरस, ठीक है। देन क्या आएगा? cervix. क्या आएगा? cervix. फिर vagina एंड लास्ट क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए, एक्सटर्नल जेनिटेलिया। क्या हो जाएगा? एक्सटर्नल जेनिटेलिया। क्या इतना क्लियर है? तो ये सब किसको बनाएंगे? female reproductive पार्ट को बनाएंगे। ये सब इतना कंप्लीट हो गया। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट, देरी नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़े। अब देखिए ये क्या है, आपका एनसीईआरटी का डायग्राम है जो आपको दिया हुआ है, आपको समझ नहीं आता, काफी कॉम्प्लिकेटेड लगता है। तो देखिए ये वाला पार्ट, बट आपको क्या करना है, इसको अच्छे से अच्छे से पढ़ना है, लेवलिंग देखनी है इसकी, क्योंकि ये डायग्राम आपको आ सकता है लेवलिंग के लिए। क्लियर है? तो देखिए ये क्या है आपका, ये वाला पार्ट क्या है? यूटेरस। क्या है? यूटेरस। ये देखिए खुद दिख रहा है कैसा ब्लैडर जिसे दिख रहा है, तो ये क्या हो गया आपका यूरिनरी ब्लैडर। क्लियर है? अब ये देखिए पीछे है कि नहीं, ये पीछे है कि नहीं, देखिए बोन प्यूबिक सिम्फाइसिस क्या हो गया, प्यूबिक सिम्फाइसिस। ये क्या है, यूरिनरी ब्लैडर से निकलता है क्या, एक्सटेंड होता है क्या, यूरेथ्रा। तो ये क्या है आपका यूरेथ्रा। क्या है? यूरेथ्रा। अब इधर से देखिए ये वाला पार्ट कौन सा हो गया, जल्दी बता दीजिए। ये आपका क्या हो गया, रेक्टम। क्या हो गया, रेक्टम। पक्का समझ में आया? देखिए देन ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला पार्ट है आपका vagina. क्या है? vagina. और this opening is called anus. क्या बोलते हैं इसे? एनस। तो यहां देखिए ये क्या पहुंच जाएगा आपका, आपका ये वेजाइनल ऑरिफिस। क्या है? Vaginal orifice. वेजाइनल ऑरिफिस के एक्सटर्नल जेनिटेलिया क्या हो जाएंगे, Labium minora and labium majora. ठीक है, और इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होती है, क्लाइटोरिस। क्या होता है? क्लाइटोरिस। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जो कि सेंसेशन में हेल्प करता है या एक्साइटमेंट में हेल्प करता है। क्या क्लियर है? पक्का पक्का। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका।
चलिए हो गया, पक्का हो गया। चलिए तो आगे बढ़े। अब मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है, ये देखिए। अभी अपन ने कुछ कुछ बात की थी कि जो female reproductive system है उसके क्या क्या पार्ट होते हैं, जल्दी बताइए। मैम पेयर ऑफ ovary होती है, पेयर ऑफ ओविडक्ट होता है, यूट्रस होता है, cervix होता है, vagina होता है एंड एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है। क्या क्लियर है इतना? तो देखिए अपन इसमें लेबलिंग कर लें जल्दी से। देखिए ये क्या है आपकी ovary, क्या है ovary, क्लियर है? ये कौन सा रीजन है यूट्रस का, जल्दी बताइए। फंडस रीजन, कौन सा रीजन है? फंडस। ये कौन सा रीजन है? फंडस। और ये वाला कौन सा रीजन है? बॉडी। क्या है? बॉडी। यूट्रस का ये वाला रीजन क्या, कौन सा रीजन है? फंडस रीजन। और ये क्या है? बॉडी रीजन। क्या क्लियर है पक्का? चलिए अब बात आते हैं इसकी। तो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, ये क्या है आपका fallopian tube. तो यहां से लेकर यहां तक क्या है पूरी fallopian tube. ये देखिए फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दिख रहे हैं आपको, ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है इनको हम बोलते हैं फिम्ब्रे। क्या बोलते हैं? फिम्ब्रे। क्लियर है? Then this one is infundibulum. क्या है? इनफंडिबुलम। क्लियर है? देन दिस पार्ट कैसा है, थोड़ा सा कैसा है, उभरा हुआ पार्ट है, ये क्या हो जाएगा आपका एम्प्यूला। क्या हो जाएगा? एम्प्यूला। क्लियर है? और दिस वन इज इस्थमस। क्या है? इस्थमस। क्लियर है? ये पूरे पार्ट मिलकर क्या बनाते हैं? fallopian tube को। किसको बनाते हैं जल्दी बताइए। ये पूरे क्या हो जाएंगे आपके? fallopian tube और ओविडक्ट। क्या क्लियर है? fallopian tube या ओविडक्ट। ठीक है, ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा आपका? यूटरस। क्या हो जाएगा? यूट्रस। तो ये यूट्रस की क्या हो गई? बॉडी, और ये क्या हो गया उसका? फंडस रीजन। क्या इतना क्लियर है? अब देखिए ये जो यूट्रस है वो लेयर से कवर है। किससे कवर है? लेयर से, तीन लेयर से कवर है। ठीक है, तो जो सबसे आउटर लेयर है आपको येलो कलर की दिख रही है ये वाली, ये है पेरिटोनियम। क्या है? पेरी, perimetrium. क्या है ये? perimetrium. देन ये जो आपको ब्लू वाली दिख रही है, स्काई ब्लू, कौन सी दिख रही है जल्दी बताइए? स्काई ब्लू जो दिख रही है ये है आपकी मायोमेट्रियम। क्या है? मायोमेट्रियम।
और ये जो रेड वाली ब्लड वेसल्स दिख रही है जहां पर, ये क्या है? एंडोमेट्रियम। क्या है? एंडोमेट्रियम। तो ये रेड वाली जहां पर ब्लड वेसल्स दिख रही है ये है एंडोमेट्रियम, ठीक है। और ये तीनों क्या है? अगर मैं पूछूं कि ये तीनों क्या है तो आप क्या बोलेंगे, जल्दी बताइए। ये तीनों क्या है? ये तीनों है यूट्रस वॉल। क्या है? यूटरस। क्या है जल्दी बताइए? यूट्रस वॉल, ठीक है। तो आउटर वॉल को हम क्या बोलते हैं? perimetrium. मिडिल वॉल को मायोमेट्रियम एंड इनर वॉल को एंडोमेट्रियम। क्या क्लियर है? चलिए, तो पक्का समझ में आया। आउटर को पेरी, मिडिल को मायो एंड इनर को एंडोमेट्रियम। क्लियर है? देखिए मायोमेट्रियम जो रहती है ये स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन कराती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, ठीक है। जब पार्चुरेशन होने वाला रहता है ना तो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होता है इस मायोमेट्रियम वॉल में, जिसके वजह से आपका जो बेबी होता है वो एक्सपल्शन होता है, उसका बाहर निकलता है वो। क्लियर है? जब यूट्रस की ये वॉल है ये स्क्वीज करेगी तो क्या करेगी, बेबी को नीचे की तरफ धक्काएगी कि बेबी जो है वो बाहर निकले। क्लियर है? समझ में आया? वहीं पर पीरियड्स के टाइम पर, मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पे जब मेंसेस आते हैं, उस मेंसेस में ये एंडोमेट्रियम वॉल क्या होती है, टूट के निकलती है बाहर। क्लियर है? या मैं ये बोलूं प्रेगनेंसी के टाइम पर जो बेबी है, बेबी का मदर की बॉडी के साथ जो इम्प्लांटेशन होता है वो इसी वॉल के थ्रू होता है। कौन सी वॉल के थ्रू, जल्दी बता दीजिए कौन सी वॉल के थ्रू? एंडोमेट्रियम वॉल के थ्रू। क्या क्लियर है? पक्का पक्का। अब प्रेगनेंसी जब नहीं होती है, ovulation जो होता है उसका फर्टिलाइजेशन नहीं होता, उस ओवम का फर्टिलाइजेशन नहीं होता, तो वो ओवम क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय होने लगता है, वो बॉडी से बाहर निकलने लगता है। तो क्या होता है अब, आ, क्योंकि ओवम का फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ पक्का, तो क्या होगा, ये जो बॉल है, ठीक है, ये जो एंडोमेट्रियम में ब्लड वेसल्स है ये टूट के बाहर निकलती है, है ना। तो ये जो ब्लड निकलता है बॉडी से बाहर ड्यूरिंग पीरियड्स, उसके साथ क्या होती है, ये जो बॉल है, कौन सी, एंडोमेट्रियम के टिश्यू है, ये भी शेड ऑफ होते हैं, ये भी टूटते हैं, साथ में ब्लड वेसल्स भी टूटती है। क्या क्लियर है? पक्का। चलिए, तो ovary हो गया, ovary के बाद ये ओविडक्ट हो गया। ओविडक्ट क्या होता है, वो पार्ट जो यूट्रस से जुड़ा होता है ओविडक्ट का, उसको हम क्या बोलते हैं, इस्थमस, है ना। उसके बाद जो बल्जिंग पार्ट होता है, थोड़ा सा फूला हुआ पार्ट होता है, उसे हम एम्प्यूला बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एम्प्यूला। क्लियर है? फिर लास्ट पार्ट जो होता है उसको हम इनफंडिबुलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनफंडिबुलम। इसी इनफंडिबुलम में क्या प्रेजेंट होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जिसे हम फिम्ब्रे बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फिम्ब्रे बोलते हैं। ये फिम्ब्रे क्या करता है, जब ovary से ovulation होता है, है ना, जब एग बाहर निकलता है, ओवम बाहर निकलता है, तो ये उसको क्या करता है, कलेक्ट करता है। क्या करता है, कलेक्ट करता है, सक्शन बनाता है और उसको खींचता है और कहाँ पहुंचाता है, ओविडक्ट या fallopian tube में। क्या क्लियर है? पक्का पक्का।
चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए ये वाला पार्ट कौन सा हो गया, ये वाला पार्ट हो गया आपका cervix. कौन सा हो गया? Cervix. And this one is vagina. ये क्या है? vagina. और ये क्या है? ये है हाइमन। क्या है? हाइमन। क्या क्लियर है? पक्का? तो ये इतना क्लियर हो गया आपको, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए यहाँ पर क्या ovary यूट्रस से अटैच है या नहीं, बताइए जल्दी से। क्या ovary यूट्रस से अटैच है? बिल्कुल दिख रही है। तो ये किसके थ्रू अटैच होती है? लिगामेंट के थ्रू। किसके थ्रू? लिगामेंट के थ्रू। तो ये क्या है? लिगामेंट है जो किसको अटैच कर रहा है? ovary को यूट्रस से। क्लियर है? तो ये कौन सा लिगामेंट है जल्दी बता दीजिए। ओवेरियन लिगामेंट। क्या है? ओवेरियन लिगामेंट। ठीक है, पक्का समझ में आ गया। ये लेटरली अरेंज है, साइड वाइज पेल्विक रीजन से भी आपकी जो ovary है वो अटैच रहती है। क्लियर है? तो वो कौन से लिगामेंट के थ्रू अटैच रहती है? सस्पेंसरी लिगामेंट के थ्रू अटैच रहती है। किसके थ्रू? सस्पेंसरी लिगामेंट के थ्रू। ठीक है, इसलिए हम क्या बोलते हैं? यूटेरो ओवेरियन लिगामेंट। क्या बोलते हैं? यूटेरो ओवेरियन लिगामेंट। क्या क्लियर है? पक्का पक्का। Also known as utero, also known as utero ovarian ligament. इसको और क्या बोलते हैं? यूटेरो ओवेरियन लिगामेंट। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। चले आगे बढ़े। तो देखिए क्या बोल रहा है, ovaries are the primary female sex organs. ठीक है, तो प्राइमरी female सेक्स ऑर्गन का मतलब क्या है यहाँ पर? प्राइमरी female सेक्स, सिर्फ female हटा दो, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स का मतलब क्या होता है मैं इतना समझाती हूँ। ठीक है, तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स, ठीक है, मेल में क्या होंगे जल्दी बताइए। मेल में होंगे कौन? मेल में कौन से होंगे और female में कौन से होंगे जल्दी बताइए। मेल में क्या होगा? मेल में होगा मैम टेस्टिस। क्या होगा? टेस्टिस। और female में क्या होगा? ovary. क्या होगा? ovary. मैम क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या करते हैं? गैमीट फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, पक्का। तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन किसको बोलते हैं? जो गैमीट फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन का मतलब समझ में आया क्या होता है? विच फॉर्म गैमीट। ठीक है, तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन का मतलब होता है the organ which form gametes. ठीक है, पक्का। तो समझ में आया ये क्या करेंगे?
Organ, organ which form gamete is called primary sex organ. क्या क्लियर है? तो टेस्टिस जो होते हैं वो किसको बनाते हैं? स्पर्म को बनाते हैं। किसको बनाते हैं जल्दी बताइए। टेस्टिस जो है वो किसको बनाते हैं? स्पर्म को बनाते हैं। तो टेस्टिस किसको बनाएंगे? स्पर्म को। किसको बनाएंगे जल्दी बताइए। तो टेस्टिस किसको बनाएंगे? स्पर्म को। एंड ovary किसको बनाएगी? ओवम को। क्लियर है? या किसको? एग को। पक्का? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या होता है समझ में आया? चलिए तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या होता है? वो ऑर्गन जो गैमीट सिंथेसिस में या फॉर्मेशन में हेल्प करता है या बनाता है, उसे हम प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहते हैं। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए तो ovary के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। ovary की पोजीशन क्या होती है? तो ovary की पोजीशन क्या होती है जल्दी बताइए। लोअर एब्डोमेन में। कहाँ होती है? लोअर एब्डोमेन में। क्लियर है? अगर मैं ओरिजिन की बात करूं, इसका ओरिजिन क्या होता है? तो इसका ओरिजिन होता है मीजोडर्मल ओरिजिन। क्या होता है? मीजोडर्मल। देखिए लिखा है यहाँ पर, लोअर एब्डोमेन में होती है और इसका ओरिजिन क्या होता है? ओरिजिन होता है इसका, इसका ओरिजिन होता है मीजोडर्मल। क्या होता है? मीजोडर्मल। ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए कि ovary जो है उसका ओरिजिन क्या है, तो मीजोडर्मल ओरिजिन है। अगर पूछा जाए उसकी पोजीशन क्या है, तो उसकी पोजीशन क्या है जल्दी बता दीजिए, लोअर एब्डोमेन। ठीक है, तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए, क्या स्क्रीनशॉट ले लिया? चलिए आगे बढ़े। तो मैं यहीं पर लिख देती हूँ ovary के बारे में। ovary की कुछ पॉइंट्स है, या मैं ovaries बोल दूं चलेगा। अब देखिए ovaries के क्या क्या पॉइंट है। पहला पॉइंट है मैम कि ये इसका ओरिजिन क्या होता है, या लोकेशन की बात करें तो इसकी लोकेशन क्या है, इसकी लोकेशन है। फिर इसका क्या दूसरा पॉइंट क्या होगा, इसका ओरिजिन, ठीक है, फिर इसकी लेंथ है ना। तो अगर मैं लोकेशन की बात करूं तो क्या होगी जल्दी बताइए, क्या होगी इसकी लोकेशन? लोअर एब्डोमेन। कहाँ होगी? लोअर एब्डोमेन ठीक है। देन अगर मैं पूछूं ओरिजिन का तो मीजोडर्मल, क्या होगा? मीजोडर्मल, ठीक है। अगर मैं लेंथ की बात करूं तो देखिए यहीं पर लिखिए लेंथ कितनी होती है, टू टू फोर सेंटीमीटर, कितनी होती है? टू टू फोर सेंटीमीटर, ठीक है। क्या इतना क्लियर है? अब देखिए द ovaries आर लोकेटेड, यहां से देखिए ovaries are the primary sex organ that produce the female gamete. क्या बनाती है? female गैमीट बनाती है ovary, इसीलिए उसे हमने क्या बोला है? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन बोला है। एंड सेवरल स्टेरॉइड हार्मोन्स, ठीक है, और क्या बनाती है? सेवरल स्टेरॉइड हार्मोन बनाती है। तो ovary किस किस चीज को बनाती है? ovary बनाती है, किसको बनाती है जल्दी बताइए? गैमीट्स को, गैमीट्स फॉर्मेशन, ठीक है, क्या? गैमीट फॉर्मेशन। और मैम और बनाती है स्टेरॉइड हार्मोन, जैसे कि, जैसे कि जल्दी बताइए कौन कौन से, कौन कौन से स्टेरॉइड हार्मोन होंगे? एस्ट्रोजन, क्या होगा जल्दी बताइए? एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन। अभी हम ये दो पढ़ रहे हैं, सिर्फ ये दो नहीं बनाती, ठीक है, तो एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन। क्या क्लियर है? तो ये क्या है? ovary के हार्मोन है। और जो एस्ट्रोजन है उसका क्या काम है? ये डेवलपमेंट करता है किसका, जल्दी बताइए? एंडोमेट्रियम वॉल का। किसका? एंडोमेट्रियम वॉल का, ठीक है। और क्या करता है ये, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। और क्या करता है ये? डेवलपमेंट करता है कहां पर? आपकी मेमोरी ग्लैंड के लेवल पे, ठीक है। और दूसरा प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है? मेंटेन करके रखता है किसको, जल्दी बताइए। जो आपका प्रोजेस्ट्रॉन है वो एंडोमेट्रियल वॉल को मेंटेन करके रखता है। डेवलपमेंट का काम किसका है? एंडोमेट्रियल वॉल का। डेवलपमेंट का काम प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन का है। एंड मेंटेनेंस का काम किसका है? प्रोजेस्ट्रॉन का। दूसरा एस्ट्रोजन का फंक्शन क्या होता है? ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस करने में हेल्प करता है। क्या क्लियर है? पक्का? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स मतलब क्या? जैसे मेल, जो female हो गए उसमें क्या प्यूबिक हेयर आना, ठीक है, मेमोरी ग्लैंड्स का डेवलपमेंट होना, क्लियर है। तो ये सब क्या हो गया? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हो गए। आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल का आना, ये सब सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के पार्ट में आते हैं। तो ये कौन हेल्प करता है इसमें? एस्ट्रोजन। क्या क्लियर है इतना पक्का? चलिए देखिए, ईच ovary इज अबाउट The ovaries are located one on each side of the lower abdomen. तो कहाँ प्रेजेंट होती है? लोअर एब्डोमेन में प्रेजेंट होती है क्या? ovary, ठीक है। अब देखिए, each ovary is about 2 to 4 centimetre. Her ovary मतलब दो ovary में से हर ovary की जो लेंथ है वो कितनी होती है? 2 से 4 सेंटीमीटर के बीच में। क्या क्लियर है? In length and it is connected to the pelvic wall. और ये किससे कनेक्ट रहती है? पेल्विक वॉल से। अभी मैंने बताया था किससे कनेक्ट रहती है, पेल्विक वॉल से एंड यूट्रस से। क्लियर है? पक्का। किसके थ्रू होती है? लिगामेंट्स के थ्रू। किसके थ्रू होती है? लिगामेंट्स के थ्रू, ठीक है। पेल्विक वॉल से कौन से लिगामेंट के थ्रू होती है, जल्दी बताइए। सस्पेंसरी, सस्पेंसरी लिगामेंट, ठीक है। और वहीं पर यूटरस से किसके थ्रू होती है, जल्दी बताइए। ओवेरियन लिगामेंट के थ्रू। किसके थ्रू? ओवेरियन लिगामेंट। क्या क्लियर है? किसके थ्रू होती है? ओवेरियन लिगामेंट, ठीक है। चलिए, each ovary is covered by a thin epithelium which enclose the ovarian stroma. तो स्ट्रोमा क्या है? इसके अंदर वाला पार्ट, और इसको कवर क्या करती है? थिन एपिथेलियम, जिसको हम क्या बोलते हैं? जर्मिनल एपिथेलियम। क्या बोलते हैं? जर्मिनल या सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम। ये क्या है? सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम होती है। क्या होती है? सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम। क्या है ये? सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम, ठीक है। इसे और क्या बोलते हैं? जर्मिनल एपिथेलियम। क्या बोलते हैं और जल्दी बताइए? जर्मिनल एपिथेलियम। क्या क्लियर है? पक्का। तो इसे हम और क्या बोलते हैं? जर्मिनल एपिथेलियम। क्लियर है? चलिए, the stroma is divided into two zones, है ना। इसका जो अंदर वाला पार्ट है उसको टू जोन्स में क्या कर दिया गया? डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। एक पेरिफेरल मतलब बाहर वाला जोन इज पेरिफेरल जोन और अंदर वाला इनर वाला zone is medulla zone. Clear है? तो देखिए, the peripheral zone is cortex and the inner वाला इज मेड्यूला। क्या क्लियर है? पक्का? तो यहां पर लिख दूं क्या? सॉरी, स्ट्रोमा को डिवाइड कर दिया किसमें? किसमें? आउटर और इनर में। क्लियर है? आउटर को क्या बोलते हैं जल्दी बताइए? आउटर को क्या बोलते हैं? आउटर को बोलते हैं मैम कॉर्टेक्स और इनर को बोलते हैं मेड्यूला। क्या बोलते हैं? मेड्यूला। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी फटाफट। तो आगे बढ़े, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए तो देखिए नेक्स्ट जो बात हो रही है वो किसकी बात हो रही है? female एसेसरी डक्ट की। किसकी? Female accessory duct. अगर female एसेसरी डक्ट की बात करें हम, एसेसरी डक्ट की हम बात करें तो क्या क्या आता है इसमें? पहला है मैम ओविडक्ट। क्या आता है? ओविडक्ट्स। ठीक है, ओविडक्ट्स को और क्या बोलते हैं? fallopian tube. क्या बोलते हैं? fallopian tube. क्लियर है? और नेक्स्ट क्या होगा? यूटरस। क्या होगा? यूटरस। एंड थर्ड होगा आपका vagina. तो ये क्या है? female एसेसरी डक्ट है। क्या है? female एसेसरी डक्ट्स है। डक्ट्स क्या होता है जल्दी बता दीजिए। हॉलो ऑर्गन। क्या होता है? हॉलो ऑर्गन, जिसका फंक्शन होता है ट्रांसपोर्टेशन का। किसका? ट्रांसपोर्टेशन का। तो मैम यहां पर ये किसका ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं? तो देखिए ये ovary से जो ओवम निकलता है और उस ओवम को कौन लेता है? fallopian tube लेता है। और fallopian tube कैसा स्ट्रक्चर है? हॉलो स्ट्रक्चर है। तो ये क्या करता है? उसको ट्रांसपोर्ट करने में मदद करता है, हेल्प करता है। क्या क्लियर है? तो जैसे मेल reproductive पार्ट में हमने देखा था कि आपकी रेटे टेस्टिस हो गई, वासा इफ्रेंशिया हो गया, एपिडाइडमिस हो गया, वास डेफरेंस हो गया, ये क्या थी? एसेसरी डक्ट्स थी जो कि स्पर्म ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर रही थी। वैसे ही यहाँ पर female एसेसरी डक्ट है जो कि ओवम के ट्रांसपोर्टेशन में मदद या हेल्प कर रही है। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए तो आगे बढ़े। देखिए the oviducts, fallopian tubes, uterus and vagina constitutes the female accessory ducts. क्या पहला पॉइंट क्लियर? चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। Each fallopian tube is about 10 to 15 centimetre long. ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए ओविडक्ट या fallopian tube की लेंथ कितनी होती है तो क्या बोलोगे? जल्दी बता दीजिए। Ten, five to, uh, ten to twelve centimetre. क्या बोलेंगे? 10 टू 12 सेंटीमीटर। क्लियर है? तो यहाँ पर क्या है लेंथ जल्दी बताइए। 10 to 12 centimetre and extend from the periphery of each ovary, uh, to the uterus. The part closer to the ovary is called funnel shaped structure, that is infundibulum. Clear है? तो देखिए जो आपकी ovary है उसकी लेंथ कितनी, आपकी जो fallopian tube है उसकी लेंथ कितनी है? 10 टू 12 सेंटीमीटर। ठीक है, इसका जो एक पार्ट है, है ना, वो किसके पेरीफेरी से जुड़ा रहता है? ovary के पेरीफेरी से। और वो पार्ट कैसा होता है? फनल शेप होता है। क्या होता है? फनल शेप होता है। और इस फनल शेप के जो एक्सटेंड होते हैं वो कैसे होते हैं? फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, जिसे हम फिम्ब्रे कहते हैं। क्या बोलते हैं? फिम्ब्रे कहते हैं। क्या क्लियर है? पक्का?
देन ये इन्फंडिबुलम के ऊपर वाला पार्ट को हम क्या बोलते हैं, जल्दी बता दीजिए, इसको हम बोलते हैं एम्प्यूला। क्या बोलते हैं? एम्प्यूला। क्लियर है? देन जो पार्ट यूटेरस से जुड़ा होता है उसे हम क्या बोलते हैं? इस्थमस। क्या बोलते हैं? इस्थमस। क्या क्लियर है इतना? चलिए तो देखिए, closer to the ovary is the funnel shape structure that is infundibulum. Clear है? नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है the edges of the infundibulum possess finger like projections called fimbriae. ठीक है, तो इसके जो आ, क्या है एजेस है उस पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं जिसको हम क्या कहते हैं? फिम्ब्रे बोलते हैं। और अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि इन फिम्ब्राए का काम क्या है, तो इन फिम्ब्राए का काम है कलेक्शन ऑफ ओवम या एग। क्लियर है? जो कहाँ से निकला है? जो ovary से निकला है ड्यूरिंग ovulation. क्या क्लियर है? पक्का? तो ये क्या करते हैं, उसको सक करते हैं और अंदर लेकर आते हैं, कहां पर? ओविडक्ट या fallopian tube में। क्या क्लियर है? चलिए, which help in the collection of ovum after ovulation. क्या इतना क्लियर है? ये क्या करते हैं, ओवम का कलेक्शन करते हैं, कब? जब ovulation हो जाता है। क्लियर है? ovulation का मतलब क्या होता है, जो female गैमीट है, ओवम है या एग है, वो ovary से बाहर निकल जाता है। उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? ovulation. क्या बोलते हैं? ovulation. ठीक है, मतलब क्या है, उसके ऊपर जो ग्राफियन फॉलिकल्स थे उससे बाहर निकल जाता है एग। क्या क्लियर है? चलिए देखिए, the infundibulum leads to the wider part of the oviduct that is ampulla. ठीक है, अब जो इनफंडिबुलम था वो किस में लीड करता है? वाइडर पार्ट। वाइडर का मतलब होता है चौड़ा। ठीक है, wider part of oviduct that is ampulla. क्या क्लियर है? पक्का समझ में आया? तो देखिए आगे बढ़े, आई होप आपने ये लिख लिया होगा, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साथ में नोट बनाते चल रहे हैं कि नहीं? चले भाई, जिस जिसने वीडियो लाइक नहीं करी जल्दी धड़ाधड़ वीडियो तो लाइक कर दो जल्दी से फटाफट। देखिए तो ये क्या है, मैंने लिखवाया था आपको जब मैंने हैंड डायग्राम बनाया था उसमें, ये क्या है, फंडस है, किसका? यूट्रस का, तो उसको हम क्या बोलते हैं? यूटेराइन फंडस। क्या बोलते हैं? यूटेराइन फंडस। क्या क्लियर है? ये क्या है? बॉडी। ये क्या है? यूट्रस की बॉडी, जहां पर बेबी क्या करता है? ग्रो करता है। क्लियर है? Then this one is ovary. ठीक है, एक इस तरफ और एक इस तरफ। क्लियर है? देखिए ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को हम क्या बोलते हैं, जल्दी बताइए, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को हम क्या बोलते हैं? फिम्ब्रे। क्या बोलते हैं? फिम्ब्रे। और फिम्ब्रे का काम क्या होता है? कलेक्शन ऑफ गैमीट। क्या, कौन सा गैमीट? ओवम। ठीक है, तो उसका क्या काम होता है? Collection of, collection of ovum after ovulation. क्या क्लियर है? क्या क्लियर है? पक्का? देखिए देन ये क्या है? फनल शेप स्ट्रक्चर। ये क्या है? फनल शेप स्ट्रक्चर। ये है फनल शेप स्ट्रक्चर, ठीक है। देन ये क्या है? वाइडर पार्ट। क्या है? Wider part of, wider part of fallopian tube. क्या आपको एक ही मजे की बात बताऊं, क्या आपको कुछ फर्टिलाइजेशन जैसा शब्द पता है? पता ही होगा, ऑब्वियस है, अभी टेंथ पास करके आए हो। तो जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इसी रीजन पे होता है। कौन से रीजन पे? एम्प्यूला पे। इस रीजन पे क्या होता है? फर्टिल-, फर्टिलाइजेशन। क्या होता है? फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है? फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस। क्या क्लियर है? देखिए इस्थमस समझ में आ गया। इस्थमस क्या होता है? वो पार्ट जो किससे कनेक्ट है, ओविडक्ट का वो पार्ट जो यूटरस से कनेक्ट है। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए अब ये देखिए, ये क्या है? बाहर वाली वॉल किसकी? जल्दी बता दीजिए, यूट्रस की, जिसको हम क्या बोलते हैं? perimetrium. क्या बोलते हैं? perimetrium. ये वाली कौन सी है? मायोमेट्रियम, मतलब मिडिल वॉल। और सबसे अंदर वाली वॉल जिसमें ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है उसे हम क्या बोलते हैं? एंडोमेट्रियम। क्या क्लियर है? तो मायोमेट्रियम क्या कराती है? ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जब पार्चुरेशन होता है तो ये क्या कराती है? स्ट्रॉन्ग, अ, यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन कराती है, जिसके वजह से बेबी, अ, मदर की बॉडी से बाहर निकलता है, ठीक है, जिसको हम चाइल्ड बर्थ कहते हैं। क्लियर है? वहीं पर एंडोमेट्रियम में क्या होता है? इम्प्लांटेशन होता है। क्या होता है? इम्प्लांटेशन, क्योंकि यहाँ पर क्या होती है? ब्लड वेसल्स डेवलप होती है और उनका अरेंजमेंट होता है, प्रोलिफरेशन होता है। क्या होता है? ब्लड वेसल्स का यहाँ पर प्रोलिफरेशन होता है। मैम क्यों होता है? क्योंकि जब प्रेगनेंसी होगी और बच्चे का जहाँ यहाँ पर इम्प्लांटेशन होगा तो इन्हीं ब्लड वेसल्स के थ्रू मदर का जो ब्लड है उसके थ्रू बेबी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड हो सके प्लेसेंटा के थ्रू। तो ये क्या बोल, इसलिए यहाँ पर क्या है, इतनी ज़्यादा ब्लड वेसल्स क्या हुई है, अरेंज हुई है। क्लियर है? पक्का समझ में आए? इसको हमने क्या बोला? यूट्राइन कैविटी और बॉडी। क्या क्लियर है? पक्का? ये देखिए, ये रीजन है cervix, ये रीजन है सर्विकल कैनाल। तो सर्विकल कैनाल को कौन-कौन मिलकर बनाता है? सर्विकल कैनाल को मिलकर बनाता है cervix plus vagina, plus vagina, ठीक है। इसको और क्या बोलते हैं? इसको और बोलते हैं बर्थ कैनाल। और क्या बोलते हैं? बर्थ कैनाल। सर्विकल कैनाल और बर्थ कैनाल किसका पार्ट है? cervix एंड vagina का पार्ट है। क्लियर है? इसको, अ, बर्थ कैनाल क्यों बोला है? क्योंकि यहीं से बेबी का बर्थ होता है, यहीं से बेबी बाहर निकलता है, इसलिए इसको सर्विकल कैनाल या बर्थ कैनाल बोलते हैं। क्या क्लियर है? दिस वन इज vagina. क्या क्लियर है? पक्का? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
चलिए आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब आते हैं the last part of oviduct that is isthmus has a narrow lumen and join the uterus. क्या मैंने बोल दिया था ये क्या है, एक नैरो ल्यूमन है, किसका, ओविडक्ट का या fallopian tube का, जो कि यूट्रस से जुड़ा होता है। क्या क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, the uterus is a single and it is also called womb. ये तो मैंने लास्ट क्लास में आपको डिस्कस कर लिया था कि यूट्रस को और क्या बोलते हैं, वोम्ब बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वोम्ब। क्लियर है? The shape of the uterus is an inverted pear. Pear का मतलब होता है नाशपाती, ठीक है। तो उल्टी नाशपाती रखो ना, उस शेप का आपका क्या होता है, यूट्रस। क्लियर है पक्का? चलिए, it is supported by ligaments attach to the pelvic wall. हमने इसको डिस्कस कर ही लिया है कि कौन से, जल्दी बता दीजिए, suspensory ligament. The uterus open into vagina through a narrow cervix, ठीक है। यूटरस किसमें ओपन होता है, vagina में, किसके थ्रू, cervix के थ्रू। मतलब यूट्रस आएगा देन cervix आएगा देन vagina आएगा। क्या क्लियर है? तो यहां पर क्या बोल रहे हैं, पहले यूट्रस, यूट्रस किसमें ओपन होगा, cervix में, देन vagina में। तो उन्होंने बोला uterus open into vagina through cervix, किसके थ्रू, cervix के थ्रू। क्लियर है? देखिए the cavity of cervix is called cervical canal, ठीक है। cervix के अंदर जो कैविटी प्रेजेंट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, सर्विकल कैनाल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सर्विकल कैनाल या birth canal, which along with a vagina form a birth canal. Clear है? तो vagina के साथ ये सर्विकल कैनाल मिलकर क्या बनाती है, बर्थ कैनाल बनाती है। क्या बनाती है, जल्दी बता दीजिए कौन सी कैनाल बनाती है, बर्थ कैनाल। क्या क्लियर है? देखिए the wall of the uterus has three layer of tissue. Clear है? तो कौन कौन सी लेयर है बता दीजिए जल्दी से, आपने तो पढ़ चुके हैं सब, एक्स्ट्रा में पढ़ लेते हैं अपन। perimetrium, ठीक है, then myometrium and and endometrium, ठीक है। ये क्या है, आउटर, आउटर लेयर है किसकी, यूट्रस की, आउटर लेयर ऑफ यूट्रस, ठीक है। उसके बाद अगर मैं पूछूं मिडिल लेयर, तो मिडिल लेयर कौन सी होगी, मायो, मिडिल लेयर ऑफ यूटरस, ठीक है। और ये क्या होगी, इनर, layer of uterus. क्या क्लियर है? पक्का? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी फटाफट। चलिए आगे बढ़े। अब देखिए, the external thin membranous perimetrium, middle thick, uh, layer of smooth muscle and, uh, uh, that is called myometrium and inner glandular layer called endometrium। ठीक है, तो थिन कौन सी होती है आपकी, जल्दी बता दीजिए, perimetrium. थिक कौन सी होती है, मायोमेट्रियम। और कौन सी, किससे बनी हुई है, स्मूथ मसल से। किससे बनी हुई है, स्मूथ मसल से। ठीक है, एंड लास्ट जो इनर वाली है वो क्या है, जल्दी बताइए, एंडोमेट्रियम, जो कि कैसी है, ग्लैंडुलर है। क्या क्लियर है? तो हम यहीं पर लिख ले क्या, यहां पर जो लिखे हैं अपन ये वाला, तो ये कैसी है, थिन है। ये क्या है, थिन है। हम बात करें, अ, मायोमेट्रियम की, तो मायोमेट्रियम कैसी होती है, थिन होती है। कैसी होती है, थिन होती है। ये कैसी होती है, थिक होती है। कैसी होती है, थिक होती है। और थिक के साथ किससे बनी हुई है, स्मूथ मसल से बनी हुई है। किससे बनी हुई है, स्मूथ मसल। क्लियर है पक्का? देन ये कैसी है, जल्दी बताइए, ग्लैंडुलर। कैसी है, ग्लैंडुलर। पक्का? तो ये क्या हो गई, ग्लैंडुलर। चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़े। तो देखिए आगे क्या बोल रहा है, endometrium that lines the uterine cavity. तो एंडोमेट्रियम किसको लाइन करती है, यूटेराइन कैविटी को। दिख ही रहा था आपको लास्ट डायग्राम में। चलिए आगे देखते हैं, the endometrium undergo cyclical changes. ठीक है, तो एंडोमेट्रियम क्या किसमें जाती है, साइक्लिकल चेंजेस में। हर मंथ एंडोमेट्रियम में क्या होते हैं, साइक्लिकल चेंजेस होते हैं। क्या क्लियर है? During menstrual cycle while the myometrium exhibit strong contraction during delivery of the baby. क्या क्लियर है? मैंने बताया था कि साइ-, अगर आपसे पूछा जाए कि साइक्लिकल चेंजेस किस में होते हैं हर मंथ, कि एंडोमेट्रियम में होते हैं, मायोमेट्रियम में होते हैं या perimetrium में होते हैं, तो आपका आंसर क्या जाएगा, जल्दी कमेंट करिए, जल्दी जल्दी। क्या आंसर जाएगा इसका? इसका आंसर जाएगा एंडोमेट्रियम। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि जो बेबी की डिलीवरी होती है उस टाइम पे कौन सी, अ, वॉल, जो यूट्रस की कौन सी वॉल रिस्पॉन्सिबल है स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन के लिए, तो आप क्या बोलेंगे, मायोमेट्रियम। क्या बोलेंगे, मायोमेट्रियम, जो कि थिक है और किससे बनी हुई है, स्मूथ मसल से बनी हुई है। क्या क्लियर है? अब देखिए, the female external genitalia includes mons pubis, labia majora, labia minora, hymen and clitoris. क्या क्लियर है? तो ये सारे किसको बनाते हैं आपके एक्सटर्नल जेनिटेलिया को। तो एक्सटर्नल जेनिटेलिया के क्या क्या पार्ट है जल्दी बताइए। एक्सटर्नल जेनिटेलिया, क्लियर है? देखिए एक्सटर्नल जेनिटेलिया के कौन कौन से पार्ट है, पहला क्या हो जाएगा जल्दी बताइए, मोन्स प्यूबिस। क्या है? मोन्स प्यूबिस। अब मोन्स प्यूबिस क्या होता है? मोन्स प्यूबिस होता है subcutaneous, subcutaneous fat plus pubic hair. क्या होता है? प्यूबिक हेयर, ठीक है, प्यूबिस हेयर। नेक्स्ट क्या है? फिर इसके बाद क्या था? लेबिया मेजोरा, और लेबिया मेजोरा के जस्ट अंदर होता है क्या? लेबिया माइनोरा, लेबिया माइनोरा, ठीक है। देन आपका क्या होगा जल्दी बताइए? क्लाइटोरिस। क्या होगा? क्लाइटोरिस और हाइमन। क्या क्लियर है? क्या क्लियर है? ये सब किसके पार्ट है? एक्सटर्नल जेनिटेलिया के पार्ट है। क्या क्लियर है? जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी फटाफट। चलिए आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आप देखिए, आप ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ये क्या है? एक्सटर्नल जेनिटेलिया का पार्ट है। क्या है? एक्सटर्नल जेनिटेलिया का पार्ट है, ठीक है। तो ये देखिए, ये क्या है? सब क्यूटेनियस फैट। क्या है? सब क्यूटेनियस फैट। क्या है ये? सब क्यूटेनियस फैट है। क्या क्लियर है? क्या है जल्दी बताइए। सब क्यूटेनियस फैट प्लस क्या होगा? प्यूबिक हेयर क्या बनाता है? जल्दी बताइए क्या बनाता है? मोन्स प्यूबिस। क्या क्लियर? तो क्या सब क्यूटेनियस फैट, ये क्या है? सब क्यूटेनियस फैट। और ये यहाँ, यहाँ आपको ये दिख रहे हैं, ये क्या है? प्यूबिक, क्या है? प्यूबिक हेयर। क्या है? प्यूबिक हेयर, ठीक है। तो pubic hair plus subcutaneous fat जो होता है ये किसको बनाता है? मोन्स प्यूबिस को। किसको बनाता है? मोन्स प्यूबिस को। क्लियर है? क्या क्लियर है आपको ये? अब देखिए जो ये वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं, ये वाला जो पार्ट दिख रहा है ये है आपका लेबिया मेजोरा। क्या है? लेबिया मेजोरा। क्लियर है? पक्का? अब देखिए ये जो आपको ब्लू वाला पार्ट दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? ये है लेबिया माइनोरा। क्या है? लेबिया माइनोरा। क्या क्लियर है? अब देखिए ये लेबिया माइनोरा के ऊपर एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट होता है। क्या होता है? फिंगर लाइक प्रोजेक्शन। ये दिख रहा है ये वाला पार्ट, ठीक है। ये क्या है? क्लाइटोरिस। क्या है? क्लाइटोरिस।
क्लियर है? ये क्या है? क्लाइटोरिस, ठीक है। ऊपर देखिए आपको दो ओपनिंग दिख रही है कि नहीं? लेबिया माइनोरा के अंदर दो ओपनिंग्स दिख रही, एक अपर ओपनिंग एंड एक लोअर ओपनिंग। ये अपर ओपनिंग को बोलते हैं हम, ये देखिए कौन सा कलर था, येलो। तो देखिए ये है यूरेथ्रल, यूरेथ्रल ऑरिफिस, क्या है? यूरेथ्रल ऑरिफिस, ठीक है। वहीं पर नीचे वाले जो ओपनिंग है इसको हम क्या बोलते हैं? वेजाइनल ऑरिफिस। क्या बोलते हैं? वेजाइनल ऑरिफिस। तो ये क्या है? वेजाइनल ऑरिफिस। क्या क्लियर है? तो यूरेथ्रल ऑरिफिस ऊपर वाली, नीचे वाली ओपनिंग इस वेजाइनल ऑरिफिस, ठीक है। पक्का समझ में आया? तो ये क्या है? पूरा एक्सटर्नल जेनिटेलिया है। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका फटाफट। चलिए क्या आगे बढ़े? तो आपको ये वाला पार्ट तो क्लियर हो गया होगा कि एक्सटर्नल जो जेनिटेलिया होते हैं वो क्या-क्या पार्ट मिलकर एक्सटर्नल जेनिटेलिया को बनाते हैं। क्या क्लियर है? चलिए आगे बढ़े। देखिए आगे क्या बोलते हैं, Mons pubis is cushion of fatty tissue covered by a skin of pubic hair, ठीक है। तो मोन्स प्यूबिस का क्या होता है जल्दी बताइए यहाँ पर। तो मोन्स प्यूबिस होता है कुशन ऑफ फैटी टिश्यू, मतलब सबक्यूटेनियस फैट। तो यहाँ क्या होता है? सबक्यूटेनियस फैट है ना, प्लस ये क्या है? प्यूबिक हेयर। ये क्या है? प्यूबिक हेयर। तो दोनों मिलकर किसको बनाते हैं? मोन्स प्यूबिस को। क्या क्लियर है पक्का? अब देखिए लेबिया मेजोरा की बात करें तो ये क्या होते हैं? फ्लैशी फोल्ड्स होते हैं। क्या होते हैं? Fleshy folds of tissues. Clear है? तो लेबिया मेजोरा क्या होते हैं? Fleshy folds of tissues which extend down from mons pubis and surrounded the vaginal opening. Clear है? तो ये क्या होते हैं, कहाँ से स्टार्ट होते हैं, कहाँ से एक्सटेंड होते हैं? मोन्स प्यूबिस से, और कहाँ तक पहुँचते हैं आपके बताइए, नीचे तक कहाँ तक कवर करते हैं? ये कवर करते हैं वेजाइनल ओपनिंग को। क्या क्लियर है पक्का? वेजाइनल ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं? वेजाइनल ऑरिफिस। क्या बोलते हैं? वेजाइनल ऑरिफिस, ठीक है। इसी लेबिया मेजोरा के अंदर प्रेजेंट होती है लेबिया माइनोरा। क्लियर है? ये भी फोल्ड्स है। क्या है? फोल्ड्स है। टू फोल्ड्स होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं जल्दी बताइए? लेबी, लेबिया माइनोरा। तो यहाँ क्या है, ये देखो pair of folds of tissue under the labia majora. कहाँ पर प्रेजेंट है? लेबिया मेजोरा के अंदर साइड प्रेजेंट है। The opening of the vaginal is often covered partially by a membrane called hymen, ठीक है। क्या मैंने आपको ये स्ट्रक्चर बनाया है, देखिए बार, क्या यहाँ पर मैंने ये ब्लड ब्लड ऐसी थिन हाफ कवर या पार्शियल कवर ओपनिंग बनाई है कि नहीं बनाई? तो ये क्या है जल्दी बताइए, ये है हाइमन। क्या है? हाइमन। क्या क्लियर है? पार्शियल मेम्ब्रेन होती है। क्या होती है? पार्शियल मेम्ब्रेन। पार्शियल मतलब पूरी कवर नहीं करती है vagina को, पार्शियल मेम्ब्रेन। क्लियर है? तो ये क्या होती है? पार्शियल मेम्ब्रेन होती है जो vagina की ओपनिंग को कवर करके रखती है। क्या क्लियर है पक्का? चलिए, तो इतना क्लियर हो गया होगा, आई होप सो। चलिए तो आगे बढ़े क्या? अब देखिए क्या बोल रहे थे, clitoris is tiny finger like structure. मैंने बोला था क्लाइटोरिस क्या होती है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, which lies at upper junction of two labia minora. क्या मैंने बनाया था कि ये दो लेबिया माइनोरा है और इसके अपर जंक्शन पे क्या फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट है, जिसको हम क्या बोलते हैं, क्लाइटोरिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Clitoris. Above the urethral opening, कहां पर? यूरेथ्रल ओपनिंग के ऊपर साइड। क्लियर है? The hymen is often torn during the first coitus या इंटरकोर्स। ठीक है, तो क्या बोल रहे हैं, ये हाइमन क्या हो जाती है, फट जाती है, टूट जाती है, कब? पहले इंटरकोर्स या कॉइटस के टाइम पे। क्या क्लियर है पक्का? बट ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। कई बार ऐसी हो, ऐसा भी होता है कि फर्स्ट इंटरकोर्स या कॉइटस के टाइम पर भी हाइमन परसिस्ट रहती है, मतलब वो ब्रेक नहीं होती, फटती नहीं है, टूटती नहीं है। इसलिए बोलते हैं हाइमन के होने से या ना होने से वर्जिनिटी डिसाइड नहीं होती। क्या क्लियर है? लोगों ने मिथ पाल के रखा है कि हाइमन प्रेजेंट है मतलब वर्जिन है, अगर हाइमन प्रेजेंट नहीं है मतलब वर्जिन नहीं है। क्लियर है? कई बार ऐसा होता है कि जो female इंटरकोर्स नहीं की हुई है, क्वाइटस नहीं किया हुआ है, उसके बाद भी उसकी हाइमन ब्रेक हो जाती है। क्लियर है? इसके कई कारण हैं, डांसिंग या sudden fall, horse riding, swimming, इन सब की वजह से भी हाइमन ब्रेक हो जाती है। क्लियर है? तो ये कहीं से भी कहीं ये डिसाइड नहीं कर पाती कि जिसमें हाइमन प्रेजेंट नहीं है वो वर्जिन नहीं है और जिसमें हाइमन प्रेजेंट है वो वर्जिन है, क्योंकि कॉइटस के बाद भी हाइमन प्रेजेंट हो सकती है। क्या क्लियर है ये? अब तो मिथ नहीं है हाइमन से रिलेटेड, आपको आगे बढ़े क्या? चलिए अब देखिए, the functional mammary gland is characteristic of all female mammals. ठीक है, तो हम जब एनिमल किंगडम पढ़ते हैं उसमें हम पहला ही पढ़ेंगे कि मैमल्स को हम मैमल्स क्यों बोलते हैं। क्लियर है? मैमल का एक ऐसा कौन सा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो उसको डिसाइड करता है कि ये मैमल है। क्लियर है? तो वो ये है कि उसमें क्या प्रेजेंट होती है, pair of mammary gland. Clear है? अब पेयर ऑफ मैमरी ग्लैंड क्या होता है? मैमरी ग्लैंड का मतलब होता है ब्रेस्ट। क्या होता है? ब्रेस्ट। ठीक है, तो देखिए the mammary glands are paired structure that is breast that contain glandular tissue and variable amount of fat. Clear है? तो ये किससे बना हुआ है? ब्रेस्ट या मैमरी ग्लैंड किससे बना हुआ है? ग्लैंडुलर टिश्यू प्लस फैट से। कौन सा फैट जल्दी बता दीजिए। यहाँ पर क्या है? फैट है, सबक्यूटेनियस फैट है। तो इन दोनों से मिलकर क्या बनता है आपका female मैमरी ग्लैंड या ब्रेस्ट। ठीक है, तो ये आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये क्या है? मैमरी ग्लैंड का स्ट्रक्चर है। क्या क्लियर है? अब देखिए ये पीछे की तरफ है ना, जस्ट पीछे की तरफ क्या है? रिब्स है। क्या है? रिब्स है। और वहां पर क्या है? रिब्स के बीच में मसल्स प्रेजेंट है, है ना, वो internal intercostal muscles and external intercostal muscles, वो मसल्स प्रेजेंट है। ठीक है, अब देखिए ये क्या है, ये वाला जो है ये क्या है? पेक्टोरलिस मेजर मसल। क्या है? पेक्टोरलिस मेजर मसल। क्लियर है? पक्का समझ में आया? अब देखिए ये जो प्रेजेंट है ये क्या है? फैट। क्या है ये पूरा क्या प्रेजेंट है? फैट। क्या क्लियर है आपको दिख रहा है फैट? अब ये देखिए ये जो है मेमोरी लोब्यूल्स है, कितने? 15 से 20 में एक ब्रेस्ट के अंदर या एक मेमोरी ग्लैंड के अंदर 15 से 20 मेमोरी लोब्स प्रेजेंट होते हैं। क्या क्लियर है? इन मेमोरी लोब्स में क्लस्टर्स ऑफ एल्वियोलाई प्रेजेंट होती है। क्या होती है? क्लस्टर ऑफ एल्वियोलाई। क्या क्लियर है? इन एल्वियोलाई के अंदर क्या बनता है? मिल्क बनता है। क्या बनता है? मिल्क बनता है। क्या क्लियर है? तो देखिए हर एक लोब के अंदर क्या प्रेजेंट है? मेमोरी, मेमोरी लोब्यूल्स। क्या प्रेजेंट है? मेमोरी लोब्यूल्स। ठीक है, ये मेमोरी लोब्यूल्स किसमें ओपन होती है जल्दी बता दीजिए? मेमोरी डक्ट में। किसमें ओपन होती है? मेमोरी डक्ट में। अब ये सारी मेमोरी डक्ट एक जगह आके इकट्ठी हो जाती है। क्लियर है? एक जगह इकट्ठी होती है और एक, एक क्या वाइडर स्ट्रक्चर बनाती है जिसको हम क्या बोलते हैं? एम्प्यूला। क्या बोलते हैं? तो देखिए ये सारी मेमोरी डक्ट्स आ रही है और ये वाइडर स्ट्रक्चर बना रही है। यहाँ पर देखिए फूला हुआ स्ट्रक्चर है, इसको हम क्या बोलते हैं? एम्प्यूला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एम्प्यूला। क्या क्लियर है? ये एम्प्यूला आगे चल के किसमें ओपन होता है? ये किसमें ओपन हो रहा है? लैक्टिफेरस डक्ट में। किसमें ओपन हो रहा है? लैक्टिफेरस डक्ट में। और निप्पल के थ्रू जो बेबी होता है, बच्चा होता है, इस लैक्टिफेरस डक्ट से मिल्क को सक कर लेता है। क्या कर लेता है? सक कर लेता है। क्या समझ में आया? अगर आपसे पूछा जाए कि जो मिल्क का सिक्रीशन या प्रोडक्शन हो रहा है वो कहाँ पर होता है? एल्वियोलाई में। ठीक है, तो जो एल्वियोलर कैविटी होती है वहां पर क्या होता है? मिल्क का सिक्रीशन या प्रोडक्शन होता है। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि मिल्क के सिक्रीशन या प्रोडक्शन के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है तो आप क्या बोलेंगे? जल्दी बता दीजिए। तो इसके लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है? प्रोलैक्टिन। कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है? प्रोलैक्टिन। अगर मैं वहीं पर बोलूं कि सक्शन के लिए या जो आपका मिल्क है, है ना, मदर का जो मिल्क है उसका इजैकुलेशन किसकी वजह से होता है, कौन से हार्मोन की वजह से होता है, तो आप क्या बोलोगे? ऑक्सीटोसिन की वजह से। किसकी वजह से? ऑक्सीटोसिन की वजह से। ऑक्सीटोसिन को और क्या बोलते हैं? पिटोसिन। क्या बोलते हैं? पिटोसिन। क्लियर है? तो ऑक्सीटोसिन यहाँ पर क्या कर रहा है? मिल्क इजैकुलेशन में काम कर रहा है। और आपकी जब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी डिलीवरी होती है वहां पर ये स्ट्रॉन्ग यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन कराता है। क्लियर है? मायोमेट्रियम के कॉन्ट्रैक्शन के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल रहता है? जल्दी बता दीजिए। मायोमेट्रियम के स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन के लिए आपका ऑक्सीटोसिन ही रिस्पॉन्सिबल होता है। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए, तो ऑक्सीटोसिन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है समझ में आ गया। प्रोलैक्टिन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है समझ में आ गया। चलिए, इसलिए बोलते हैं कई बार क्या होता है, बच्चा रोता है, ठीक है, जब बच्चा रोता है तो मदर की बॉडी से जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है वहां पर ऑक्सीटोसिन प्रेजेंट था, तो वहां से ऑक्सीटोसिन की वजह से, उसके सिक्रीशन की वजह से मदर के निपल से अपने आप आ, क्या बोलते हैं, मिल्क निकलने लगता है। क्लियर है? क्यों? क्योंकि इसको हम इमोशनल हार्मोन भी बोलते हैं। तो जब माँ अपने बच्चे को रोते हुए देखती है तो अपने आप जो आपका मिल्क होता है उसका सिक्रीशन या इजैकुलेशन होने लगता है। क्या क्लियर है? पक्का पक्का? चलिए आगे बढ़े तो देखिए, the mammary glands are paired structure. तो कितने होते हैं? एक मैमल के अंदर दो मैमरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है या ब्रेस्ट प्रेजेंट होता है, that contain glandular tissue and variable amount of fat. क्या क्लियर है? अब देखिए, the glandular tissue of each breast is divided into 15 से 20 मैमरी लोब। क्लियर है? तो हर एक मैमरी किसके अंदर, मैमरी, ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है ना, कहां लिखा है ये, तो हर एक मेमोरी ग्लैंड में कितने लोब्स प्रेजेंट होते हैं? 15 टू 20 मेमोरी लोब्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, क्या प्रेजेंट होते हैं? 15 टू 20 मेमोरी लोब्स प्रेजेंट होते हैं। और हर एक लोब के अंदर क्लस्टर ऑफ सेल्स होते हैं। क्या होते हैं? हर लोब के अंदर each lobe, each lobe contain cluster, cluster of cells that is alveoli. क्या बोलते हैं इसको? एल्वियोलाई। क्लियर है? अब ये एल्वियोलाई जो है वो किसमें ओपन हो रही थी आपकी? मेमोरी एल्वियोलाई जो ओपन हो रही थी वो किसमें हो रही थी? मेमोरी डक्ट्स में। ठीक है, तो ये मेमोरी जो एल्वियोलाई है वो किसमें ओपन होगी? मेमोरी डक्ट में। तो ये किसमें ओपन हुई? मेमोरी डक्ट में। तो ओपन हो गई मेमोरी डक्ट में। क्लियर है? अब ये मेमोरी डक्ट आगे चल के क्या बनाती है, देखो एक वाइडर पार्ट बनाती है जिसको हम क्या बोलते हैं, एम्प्यूला। क्या बोलते हैं, एम्प्यूला। क्लियर है? ये एम्प्यूला ओपन होता है किसमें, लैक्टिफेरस डक्ट में। किसमें होता है, लैक्टिफेरस डक्ट। किसमें ओपन होता है, लैक्टिफेरस डक्ट। और जो बच्चा होता है वो निपल के थ्रू इस लैक्टिफेरस डक्ट से क्या करता है, मिल्क को सक आउट कर लेता है। क्लियर है? क्या क्लियर है ये आपका? तो अगर आपसे पाथ पूछा जाए, क्लियर है कि मिल्क का जो प्रोडक्शन है उसका पाथ क्या होगा, तो मेमोरी लोब्यूल के अंदर क्लस्टर ऑफ एल्वियोलाई प्रेजेंट होती है, तो यहाँ पर क्या होता है, मिल्क का प्रोडक्शन होता है। तो यहाँ क्या होता है, मिल्क प्रोडक्शन। यहाँ क्या होता है, मिल्क प्रोडक्शन होता है, या मिल्क सिक्रीशन बोल दूं मैं। क्या क्लियर है आपको? तो यहां पर क्या होता है, मिल्क सिक्रीशन। पक्का जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी फटाफट। चलिए, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, the cells of alveoli secrete milk which is stored in the cavity lumen of alveoli. ठीक है, तो क्या बोला था मैंने कि जो मेमोरी ग्लैंड्स है उनके अंदर क्या क्लस्टर ऑफ सेल्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम एल्वियोलाई बोलते हैं। उस एल्वियोलाई में क्या बनता है, मिल्क का प्रोडक्शन या सिक्रीशन होता है। और इसके लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल रहता है, जल्दी बता दीजिए, प्रोलैक्टिन। क्या रहता है, प्रोलैक्टिन। अब मिल्क का सिक्रीशन हो गया, मिल्क फॉर्म हो गया, तो ये मिल्क फॉर्म, मिल्क जो है वो कहाँ स्टोर हो जाता है, इसी के कैविटी या ल्यूमन में, तो जिसको हम क्या बोलते हैं, एल्वियोलाई कैविटी या एल्वियोलाई ल्यूमन। क्लियर है? अब देखिए, the alveoli open into mammary tubules. ठीक है, तो जो एल्वियोलाई है वो किस में ओपन हो जाती है, मेमोरी ट्यूब्यूल्स में ओपन हो जाती है। The tubules of each lobe join to form a mammary duct. ठीक है, हर एक जो एल्वियोलाई है वो मेमोरी ट्यूब्यूल में ओपन हो रही थी और ये सारे मेमोरी ट्यूब्यूल क्या होते हैं, ज्वाइन होते हैं और क्या बनाते हैं, मेमोरी डक्ट बनाते हैं। क्या बनाते हैं, मेमोरी डक्ट। और ये सारी मेमोरी डक्ट इकट्ठी होके एक वाइडर पार्ट बनाती है जिसको हम क्या बोलते हैं, एम्प्यूला। तो several mammary duct join and form a wider mammary ampulla which is connected through lactiferous duct. क्या क्लियर है? Through which milk is sucked out. ठीक है, तो यहाँ से क्या होता है, मिल्क सक आउट होता है। जब बेबी क्या करता है, सकिंग करता है, तो मिल्क यहाँ से बाहर निकल आता है। ठीक है, और बच्चा फीड करने लगता है। क्या क्लियर है? पक्का समझ में आया? आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो थैंक यू सो मच। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हमारे यूट्यूब चैनल के अलावा भी हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, that is W W dot magnet brains dot com. इसके अलावा भी हमारे कुछ ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल्स है, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप हमें वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो ये कुछ हमारे टॉप कोर्सेज है जो Magnet Brains कराता है। हिंदी मीडियम चैनल पर सेपरेट कराता है, इंग्लिश मीडियम चैनल पर सेपरेट कराता है। दोनों की टीचर्स भी सेपरेट है। सेपरेट टीचर्स इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम प्लेटफॉर्म पर पढ़ाते हैं। और इन प्लेटफॉर्म पर हम कौन-कौन से कोर्सेज कराते हैं, जैसे कि cbse बोर्ड हो गया, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. इसके साथ ही Vedic maths crash course and spoken English, जो कि हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ आपको 100% फ्री में मिलता है। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.